Sahibganj B J P कार्यकर्ता के द्वारा आज झारखंड सरकार के विरुद्ध हल्ला बोल किया गया। वहीं कार्यकर्ता के द्वारा रैली निकालकर साहिबगंज नगर पालिका का घेराव किया गया। वहीं इस रैली में मुख्य रूप से उपस्थित राजमहल विधायक अनंत ओझा, पूर्व मंत्री Louis Marandi भी उपस्थित रहे। वहीं अनंत ओझा ने सरकार पर जमकर बरसे। वहीं ओझा ने कहा कि हेमंत सरकार जन विरोधी सरकार है, इस सरकार को जनमानस से कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने चेतावनी दी कि अगर सरकार नहीं सुधरी तो बीजेपी और उग्र आंदोलन करने को बाध्य हो जाएगी। पूर्व मंत्री Louis Marandi ने कहा कि बीजेपी के आंदोलन से अगर नहीं सुधरी तो इस सरकार के खिलाफ चरणबद्ध आंदोलन करेगी। वहीं बसंत सोरेन और सीएम के आय से अधिक संपत्ति मामले में कहा कि यह अब न्यायालय का काम है, जैसी करनी वैसी भरनी, कहावत सही बैठी है दोनों पर।
हम आए हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, आपकी सरकार के ढाई साल लगभग होने जा रहा है और ढाई साल में साहेबगंज नगर क्षेत्र की जो भी विकास योजनाएं थी वह तो या तो आपकी सरकार में उसको रोक दिया गया या बंद करने की साजिश करके उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता प्रदेश भाजपा के निर्देश पर पूरे नियमों का पालन करते हुए अनुशासित तरीके से हम लोगों ने सांकेतिक रूप से आज आपके कार्यालय का एक घेराव करने का, प्रदर्शन करने का कार्यक्रम हम लोगों ने रखा है।
आंदोलन से, भारतीय जनता पार्टी के आंदोलन से अपने कार्यशैली में सुधार लाते हैं और जनता को राहत देते हैं, तब तो स्थिति थोड़ा सुधर जाएगी। और अगर सुधरता नहीं है, अपने कार्यशैली में सुधार नहीं लाते हैं, जनता के समस्याओं का समाधान नहीं होता है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी चरम तक आंदोलन करेगी। देखिए, ये सारी चीज़ें तो कोर्ट में गया हुआ है, तो हम एक ही लाइन में बोल सकते हैं, जैसे करनी वैसे भरनी।
भारतीय जनता पार्टी साहेबगंज नगर मंडल के द्वारा नगर पालिका कार्यालय का के समक्ष प्रदर्शन किया गया और जो मुख्य मुद्दे थे, पूर्व से स्वीकृत यहाँ रेलवे ओवरब्रिज जिसकी स्वीकृति पूर्व में हो चुकी थी, उसका कार्यादेश आज तक प्रारंभ नहीं हो पाया। इंजीनियरिंग कॉलेज स्वीकृत हो चुका है, कार्य आज तक प्रारंभ नहीं हो पाया। साहेबगंज शहर के गरीबों का प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत पूर्व से भी काम चल रहा था, वर्तमान में इस सरकार के पहले दो तीन महीने तक भी घर बनता था, लेकिन एक नियोजित षड्यंत्र के तहत यहाँ के हजारों गरीबों का, सैकड़ों गरीबों का घर रोक दिया गया।
साहिबगंज शहर के अंदर लगातार बैठकों में हर स्तर पर माध्यम में रेलवे ओवर ओवरलोडेड ट्रकों का परिचालन हो रहा है और कई बार हुआ कि तिरपाल ढक करके उसको किया जाए ताकि नागरिक जीवन संकट में न पड़े, लेकिन प्रशासन शासन मौन पड़ा हुआ है। आखिर किसके दबाव में ये सब हो रहा है? ऐसे अनेक जनहित के मुद्दों पर लोगों को पीने का पानी के लिए हाहाकार मचा हुआ है पूरे क्षेत्र में। आप देख रहे होंगे कि पूरे क्षेत्र का स्थिति क्या है। अनेक मुद्दों को लेकर के आज नगर जनता की समस्याओं को लेकर के भारतीय जनता पार्टी ने चिलचिलाती गर्मी में आज नगर पालिका के कार्यालय के सामने सांकेतिक प्रदर्शन किया है और उसके माध्यम से कार्यपालक पदाधिकारी के माध्यम से उपायुक्त महोदय को ज्ञापन सौंपा है कि जनता के मुद्दों का समाधान के लिए सरकार आगे बढ़े और हेमंत सरकार जन विरोधी कृत्य के लिए न जाना जाए, जनता के प्रश्नों का समाधान करने वाले सरकार के रूप में काम करे। इसी बात को लेकर के आज हम लोगों ने घेराव किया।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।